Hello friends, welcome to my channel. आज मैं जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ वो है MEASUREMENT ASSESMENT EVALUATION and their INTERRELATIONSHIP. तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेज़रमेंट। मेज़रमेंट क्या है? It is a quantitative process. और असेसमेंट क्या है? क्वालिटेटिव भी है, क्वांटिटेटिव भी है। और जो इवैल्यूएशन है वो क्वालिटेटिव भी है, क्वांटिटेटिव भी है और जजमेंट भी है। कैसे है? मेज़रमेंट में क्या है, हम बच्चे को नंबर असाइन करते हैं, उसका टेस्ट लेते हैं, ओरल भी हो सकता है, रिटन भी हो सकता है, हम उसके आधार पर उसे नंबर्स असाइन करते हैं। असेसमेंट में क्या है, हम उसकी असेसमेंट करते हैं, उसका एकेडमिक भी देखते हैं, उसकी बिहेवियर भी देखते हैं क्लास में, उसकी पंक्चुअलिटी देखते हैं, उसकी को करिकुलर एक्टिविटी में पार्टिसिपेशन देखते हैं। और जो इवैल्यूएशन होता है, इवैल्यूएशन में हम चारों एस्पेक्ट्स को देखते हैं, उसमें उसकी क्वालिटेटिव, क्वांटिटेटिव, को करिकुलर और लास्ट में देखते हैं उसकी जजमेंट कि बच्चे ने कैसी परफॉर्मेंस दी। जो मेज़रमेंट है इसका मेन पर्पस क्या होता है, टू मार्क द आंसर और वर्बल रिस्पॉन्स। मीन्स जो बच्चे ने आंसर किया उसे मार्क्स, मार्क्स देना है इन फॉर्म ऑफ न्यूमेरिकल्स। और जो असेसमेंट है इसका मेन पर्पस क्या होता है कि बच्चे की जो प्रोग्रेस है उसके प्रति उसकी इंफॉर्मेशन गैदर करना। और जो इवैल्यूएशन है, इवैल्यूएशन का पर्पस क्या होता है, जज करना उसकी क्वालिटी को, जो बच्चे ने अटैम्प्ट किया है या बच्चे की जो अचीवमेंट है उसकी क्वालिटी को जज करना। जो मेज़रमेंट है ये डायग्नोस्टिक होती है और जो असेसमेंट होती है ये भी डायग्नोस्टिक होती है, बट जो इवैल्यूएशन होती है ये डायग्नोस्टिक और जजमेंटल दोनों होती है। इसमें क्या है, हम बच्चे को डायग्नोस भी करते हैं और जजमेंट भी देते हैं। और अभी इनका फीडबैक के बारे में बात करते हैं। तो जो मेज़रमेंट है इसका जो फीडबैक है वो नंबर्स की फॉर्म में होता है, मार्क्स की फॉर्म में। और जो असेसमेंट होती है इसमें हम बच्चे की परफॉर्मेंस के बारे में बताते हैं। हमने पढ़ा था असेसमेंट में कि हम बच्चे की परफॉर्मेंस पे ज़्यादा फोकस करते हैं, ना कि उसके नंबर्स पे। हम इम्प्रूवमेंट देखते हैं कि बच्चे में अचीवमेंट लेवल में क्या इम्प्रूवमेंट आई। फिर है फीडबैक, जो इवैल्यूएशन क्या है कि मतलब किस एक्सटेंट तक बच्चे ने ऑब्जेक्टिव को अचीव कर लिया है, उसमें हम ये देखते हैं इवैल्यूएशन में। उसके बाद है जो मेज़रमेंट है, ये पार्ट होता है असेसमेंट का और इवैल्यूएशन का। जो असेसमेंट है वो मेज़रमेंट को इन्वॉल्व करती है, मीन्स मेज़रमेंट अकेली होती है, ये इवैल्यूएशन में भी आएगी और असेसमेंट में भी आएगी। उसके बाद है असेसमेंट। असेसमेंट क्या है, वो मेज़रमेंट को इंक्लूड करती है, बट असेसमेंट किसका पार्ट होती है, इवैल्यूएशन का। अब नेक्स्ट आता है हमारा इवैल्यूएशन। जो इवैल्यूएशन होती है वो क्या होती है, वो असेसमेंट को भी इंक्लूड करती है और मेज़रमेंट को भी इंक्लूड करती है।
जैसे कि पिक्चर में देख रहे हैं, एक वेन डायग्राम टाइप पिक्चर है जिसमें सबसे सेंटर में क्या है मेज़रमेंट। तो मेज़रमेंट के बाद क्या है असेसमेंट। असेसमेंट क्या है मेज़रमेंट को इंक्लूड कर रही है। लास्ट में evaluation. Evaluation measurement plus assessment दोनों को इंक्लूड कर रही है। तो ये होता है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा कि जो मेज़रमेंट है इसमें टीचर और स्टूडेंट बोथ इन्वॉल्व होते हैं। मीन्स बच्चा वर्क कर रहा है, टीचर उसको मेज़रमेंट देता है कि हाँ उसने कैसी परफॉर्मेंस दी। जो असेसमेंट है इसमें भी टीचर और स्टूडेंट बोथ इन्वॉल्व होते हैं। जो हमारी इवैल्यूएशन है इसमें टीचर, स्टूडेंट और पेरेंट भी इन्वॉल्व होते हैं। हम इसमें जजमेंट करते हैं ना, तो हम जजमेंट किसको देते हैं, स्टूडेंट के पेरेंट्स को देते हैं कि बच्चे ने कैसी अचीवमेंट की, क्या, क्या उनकी ग्रोथ रही, उनकी प्रोग्रेस कैसी थी लर्निंग में। उसके बाद है जो मेज़रमेंट है वो फॉर्मेटिव होती है। मीन्स क्या है, थोड़े थोड़े समय के बाद असेसमेंट मेज़रमेंट की जाती है। जैसे हमने यूनिट टेस्ट ले लिया, हमने वीकली टेस्ट ले लिया, या हमने चैप्टर के बाद टेस्ट ले लिया। जो असेसमेंट होती है वो भी फॉर्मेटिव होती है। असेसमेंट का मेन फोकस क्या होता है, लर्निंग को इम्प्रूव करना। जो हमारी इवेल्युएशन होती है, इवेल्युएशन होती है समेटिव, ये लास्ट में की जाती है। इसमें हम बच्चे के formative F A one F A two के बाद उसके समेटिव होते हैं, उसमें हम इवेल्युएशन करते हैं कि बच्चे ने कैसी प्रोग्रेस की। एंड ऑफ द सेमेस्टर और एंड ऑफ द ईयर होती है। जो मेज़रमेंट है इसकी स्कोप लिमिटेड होती है, ये स्कॉलिस्टिक एरिया तक ही होती है। मीन्स इसमें हम सिर्फ अकेडमिक देखते हैं कि बच्चे की ग्रोथ कैसी है। जो असेसमेंट है ये स्कॉलिस्टिक भी होती है और को स्कॉलिस्टिक भी होती है, क्योंकि इसमें हम बच्चे की एकेडमिक भी देख रहे हैं, उसकी को करिकुलर एक्टिविटी में पार्टिसिपेशन भी देख रहे हैं। जो इवैल्यूएशन होती है, इवैल्यूएशन भी ऐसी होती है वो भी स्कॉलिस्टिक, को स्कॉलिस्टिक, वो मेजरमेंट और असेसमेंट दोनों को इन्वॉल्व करती है। जो मेजरमेंट है वो एक नैरो कंसेप्ट है, मीन्स ये छोटा है, ये सिर्फ बच्चे की एकेडमिक्स को देखती है कि वो लर्निंग में कैसा कर रहा है। जो हमारी असेसमेंट है, असेसमेंट क्या है, ब्रॉडर कंसेप्ट है देन मेजरमेंट। मीन्स वो को करिकुलर एक्टिविटीज़ को भी देखती है कि बच्चे का क्लास में बिहेवियर, उसकी पंक्चुअलिटी, उसकी होनेस्टी, उसका टीचर के प्रति कैसा व्यवहार है। जो हमारी इवैल्यूएशन है वो ब्रॉडेस्ट होती है अमंग मेजरमेंट एंड असेसमेंट, क्योंकि जो इवैल्यूएशन होती है वो मेजरमेंट और असेसमेंट दोनों को इंक्लूड करती है। उसके बाद लास्ट है measurement is a complex process. ये कॉम्प्लेक्स क्यों होती है, क्योंकि इसमें हम नम, नम, नंबर असाइन करते हैं, मतलब न्यूमेरिकल, वो पॉइंट्स में भी आ सकता है, तो हमें डिवाइडेशन होती है प्रॉपर क्वेश्चंस की कि इतने मार्क्स का इतने मार्क्स का, तो उसको मेजर करने के लिए थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटी आती है as compare to assessment. Assessment में क्या होता है, हम बच्चे को असाइन करते हैं उसकी एकेडमिक और उसकी को करिकुलर एक्टिविटी में परफॉर्मेंस को देखकर कि बच्चे ने कैसा किया, तो वो हो गया assessment is open process, means वो सब इंक्लूड कर रही है, को करिकुलर एकेडमिक और को करिकुलर दोनों एरियाज़ को। उसके बाद है हमारी इवैल्यूएशन। जो इवैल्यूएशन है वो कम्प्लेक्स भी होती है और वो फ्लेक्सिबल भी होती है। कॉम्प्लेक्स कैसे, वही उसमें मेजरमेंट भी आती है, उसकी कैलकुलेशन वगैरह करना, मार्क्स का रिकॉर्ड रखना। और फ्लेक्सिबल कैसे है, क्योंकि इसमें हम ग्रेड असाइन कर सकते हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही था। हमने MEASUREMENT ASSESMENT और EVALUATION की डेफिनेशन भी इसी में इंक्लूड होगी और उनके बीच का रिलेशनशिप और डिफरेंस के बारे में पढ़ा। Thanks for watching, like, share and subscribe the channel please.